Om Namaha Shivaya. इस बार भी लेकर आ गई हूँ सावन मास की एक अच्छी सी कहानी। बने रहिए चैनल पे। स्वागत करती हूँ आप सभी का Hindi kahaniyaan चैनल में और मैं हूँ तृप्ति। एक बार सावन महीने में माता पार्वती भगवान शिव के साथ कैलाश पर्वत पर बैठे हुए थी। माता पार्वती ने धरती पर देखा तो उन्होंने देखा कि कोई तो शिवलिंग पे दूध चढ़ा रहा है, कोई पानी चढ़ा रहा है और कोई दूर से गंगा जल लाकर भी शिवलिंग पर चढ़ा रहा है। तब उन्होंने भगवान शिव से कहा, हे भोलेनाथ, धरती पे लोग आप पे दूध और जल अर्पित कर रहे हैं, इससे इन्हें क्या फल मिलेगा? तब भोले बाबा बोले, हे पार्वती, सावन के महीने में मुझ पे जल चढ़ाने का अपना अलग ही महत्व है। जो भी मनुष्य मुझे सच्चे मन से जल अर्पित करेगा वह स्वर्ग को प्राप्त करेगा। तब माता पार्वती ने कहा कि भगवान, लाखों करोड़ों की संख्या में लोग हैं जो आप पे दूध और जल अर्पित कर रहे हैं, तो क्या वे सभी स्वर्ग को प्राप्त करेंगे? तब भोलेनाथ ने बोला कि है पार्वती, तन के स्नान कराने से ज़्यादा महत्व मन के स्नान कराने से है। तब माता पार्वती ने कहा कि प्रभु, ये कैसे पता चलेगा कि कोई आपको मन से स्नान करा रहा है? तब भोलेनाथ जी कहते हैं कि चलिए पार्वती, हम धरती पे चलते हैं, वहाँ पे आपको कुछ दिखाऊंगा और तभी आपकी जिज्ञासा शांत हो पाएगी। तब भगवान शिव ने एक कुरूप कोढ़ी का रूप धारण कर लिया और माता पार्वती को एक सुंदर सी स्त्री बना डाला और दोनों ही जने एक शिव मंदिर के बाहर आकर बैठ गए। उस शिव मंदिर के आसपास जो भी दर्शन करने आते या दर्शन करते हुए निकलते, तब माता पार्वती उनसे कहती कि मेरे ये पति हैं और जो कि कुष्ठ रोग से पीड़ित हैं, मैं इन्हें बहुत मुश्किल से यहाँ तक ला पाई हूँ। अब मैं बहुत थक गई हूँ और हमने दो दिन से कुछ खाया भी नहीं है, तो कृपया करके आप मेरी मदद करिए, मेरे पति को यहाँ से उठाकर मंदिर में ले जाइए और वहाँ से इनको भगवान शिव को जल चढ़ाने का मौका दीजिए। मैंने ये तक सुना है कि इस मंदिर की बहुत मान्यता है, अगर कोई भी रोगी यहाँ पे एक लोटा जल चढ़ा देता है तो वह बीमारी से मुक्त हो जाता है।
कोई भी व्यक्ति वहां से गुजरता तो वो कुष्ठ रोगी को देखकर अपना मुंह बनाता और सुंदर स्त्री को देखकर सभी उससे कहते कि तुम कहाँ ऐसे पति के चक्कर में पड़ी हो, आओ हमारे साथ चलो, हम तुम्हें अच्छी जिंदगी देंगे। ऐसे ही दिन बीतता गया और शाम होने को आई। तब एक गरीब लड़का वहां पे आता है और माता पार्वती से कहता है, माता क्या हुआ, आप इतनी परेशान क्यों हैं? तब माता पार्वती ने पूरी बात उसे बताई। तब वह लड़का बोलता है कि माता, मेरी माँ ने मुझे चार रोटी बांध के दी थी। सबसे पहले तो आप दोनों जने इसे ग्रहण करिए और मैं आपको धन्य मानता हूँ कि इस घोर कलयुग में भी आप इतने सुंदर हैं, फिर भी अपने पति की सेवा कर रही हैं। आप धन्य हैं माता। और आपके पति को मैं अंदर ले जाऊंगा मंदिर के और भगवान शिव को जल अर्पित भी कराऊंगा। उस युवक ने भोलेनाथ को अपने कंधे पे बिठा लिया और मंदिर के अंदर ले जाकर जल भी अर्पित कराया शिवलिंग पे। तब भगवान शंकर कहते हैं माता पार्वती से कि माता देखिए, इस इंसान ने मुझे मन से स्नान कराया है और यही व्यक्ति स्वर्ग को प्राप्त करेगा। Har Har Mahadev.